हमारे दीश भारत में रहस्यमे और प्राचीन मंदिरों की कोई कमी नहीं है। कुछ ऐसा ही एक मंदिर उत्राखंड के श्रीनगर से करीब 14 किलोमीटर की दूरी परिस्थित है। इस मंदिर में हर दिन एक चमतकार होता है, जिसे देखकर लोग हैरान हो जाते हैं। दरसल इस मंदिर में मौजूद माता की मूर्ती दिन में तीन बार अपना रूप बदल लेती है। मूर्ती के साथ होने वाला बदलाव को देख लोग हैरत में पड़ जाते हैं। इस मंदिर को धारी देवी मंदिर के नाम से जाना जाता है। धारी देवी की मूर्ती सुबह में एक कन्या की तरह दिखती है, फिर दोपहर में युवती और शाम को एक बूढ़ी महिला की तरह नजर आती है। ये नजारा वाकई हैरान करने वाला होता है। देवी काली को समर्पित इस मंदर के बारे में मानिता है कि यहां मौझूद माधारी उत्रखंड के चार धाम की रक्षा करती है। धारी देवी मंदर जील के ठीक बीचों बीच स्थित है। उजारियों की माने तो मंदर में माधारी की प्रतिमाद द्वापर युग से ही इस्थापित है। इस्थालिय लोगों के मुताबिक माधारी के मंदर को साल 2013 में तोड़ दिया गया था। और उनकी मूर्ति को उनके मूल इस्थान से हटा दिया गया था। इस वजह से उस साल उत्राखंड में भैयानक बाढ़ा आई थी, जिसमें हजारों लोग मारे गये थे। कहा जाता है कि धारा देवी की प्रतिमा को 16 जून 2013 की शाम को हटाया गया था। और उसके कुछी घंटों बाद राज्ज में आपदा आ गई थी। इसके बाद उसी जगहे पर फिर से मंदर का निर्मान कराया गया। जनतंत्र टीवी से ही शुरुतिक रिपोर्ट।